दिल्ली की सेवाओं के बारे में केंद्र सरकार जो अध्यादेश लेकर आई थी माई में उसके बारे में सुप्रीम कोट संसत के फैसले का इंतजार करने के लिए तैयार नहीं है सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने सुमवार को सुप्रीम कोट से कहा कि संसत का सत्र शुरू हो रहा है 20 जुलाई से और संसत के सत्र में इस अध्यादेश को पेश किया जाएगा और वहाँ पर हो सकता है जो अध्यादेश है इसमें कुछ संशोधन भी हो तो उसके बाद उसका जो नतीजा आएगा उसके बाद सुनवाई करें कोट लेकिन कोट ने इस बाद को सुनने से चीश जस्टिस की कोट है तीन जजों की बेंच है उन्होंने इस से इंकार कर दिया और थरस डे को अगली सुनवाई की तारीख की घोशना कर दी अब सवाल ये है कि ये एक तरह से संसद और सुप्रीम कोर्ट के बीच क्या कन्फरेंटेशन का मामला बनेगा फिलाल तो नहीं लगता उसकी वज़े ये है कि सुप्रीम कोर्ट की ये जो तीन जजेज की बेंच है ये कोई फैसला नहीं देने जा रही है जो इंडिकेशन है जो चीफ जेस्टिस आफ इंडिया चंदिचूड ने बात कही कि वो इस मामले को सम्मिधान पीट को भेजने के बारे में विचार कर रहे है कि ये मुद्दा जो है सम्मिधान पीट से सम्मंधित है वहाँ जाना चाहिए क्यों जाना चाहिए सुप्रीम कोट का ये कहना है चीफ जिस्टिस का ने कहा कि जो 239AA के खंड साथ के तहट पहली बार केंद्र सरकार ने सम्विधान के इस प्रावधान से मिली शक्ति का उपयोग किया है तो पहली बार शक्ति का उपयोग किया है ये तो कोई आधार नहीं हो सकता लेकिन सुप्रीम कोट का जो कहना है कि ये दरसल सम्विधान में संशोधन है बिना संशोधन विधयक लाए तो सुप्रिम कोर्ट मानता है और कहता है कि किसी भी सुप्रिम कोर्ट के पूर्व जज्ज्मिंट में किसी भी जज्ज्मिंट में इस तरह की बात नहीं कही गई तो क्या केंदर सरकार ने अपनी शक्ती का दुरुपयों किया सवाल यह है या इसको दूसरी तरह से कहें कि क्या केंद सरकार को ऐसा करने का अधिकार है इस बात की जाच करेगा सुप्रिम कोर्ट अभी वो इस मामले पर है ही नहीं कि ये सही है या गलत है पहले उसकी संवैधानिक व्यवस्था जो है उसके बारे में विचार करने वाला है सरकार का ये कहना है कि ये अध्यादेश हमको जल्दबाजी में मजबूरी में लाना पड़ा नहीं लाते तो दिल्ली में एड्मिस्ट्रेटिव एनार्की हो जाती क्योंकि जैसे ही सुप्रिम कूर्ट का फैसला आया था सर्विसेस के मामले में उसके बाद दिल्ली के मंत्री अराजक ब्यवहार करने लगे और उन्होंने टार्गेट बनाया कई बिरोक्रेट्स को कई डिपार्टमेंट्स हो और खास दोर से विजलेंस डिपार्टमेंट को विजलेंस डिपार्टमेंट की फाइलों पर कबजा किया जाने लगा रात में 11 बजे अफसरों के ट्रांसफ केद्रिवाल का जो शीश महल बना है उससे जुड़ी फाइले हैं उसके अलावा बिजली कमपनियों को जो सबसीडी दी जा रही है उससे जुड़ी फाइले हैं सुप्रिम कोर्ट ने जो हिसाब मांगा है आम आदमी पार्टी से विग्यापनों का कि विग्यापन पर पिछले तीन साल में कितना खर्च किया है उससे जुड़ी फाइले हैं इसके अलावा जो केद्रिवाल सरकार ने एक फीडबैक यूनिट बनाई थी दरसल ये राज्यितिक जासूसी करने की यूनिट थी अपने विरोधियों पर नज़र रखने उनकी बाते सुनने के लिए उससे ज माना जाएगा पूरी तरह से इस सब के बावजूद जो हरबड़ी जो जल्दबाजी दिखाई आमादमी पार्टी के मंत्रियों ने वो उससे देश महीं नहीं दुनिया भर में दिल्ली की बदनामी होती केंद सरकार का ये स्टेंड है लेकिन सुप्रीम कोट ने कहा कि हम द का फैसला आ जाएगा संसद में इस विधेख पर चर्चा होगी उसके बाद बंदान होगा तो लोगसभा से इसके पास होने में तो कोई संदे है नहीं अब बात आती है राज्यसभा की जो कोशिश हो रही है अर्विंद के जिरिवाल की सारे विपक्षी दल एक हो जाए बी कांग्रेस ने सरेंडर कर दिया अब कांग्रेस ने इसके समर्थन की घुशना की है तो सवाल ये है कि राज्यसभा का गनित क्या होगा दरसर क्या केंदर सरकार इस स्थिती में है कि इस विधेयक को पास करा सके जो 24 विपक्षी दल बेंगलूरू में मिल रहे हैं वो सब करते हैं या नहीं ये देखना होगा कि राज्यसभा का गनित क्या है राज्यसभा में इस समय साथ सीटे खाली हैं 245 का सदन है साथ सीटे खाली है चार सीटे जम्मू कश्मीर की खाली है क्योंकि वहां विधान सभा नहीं है और दो सीटे नॉमिनेटेट केटेगरी की खाली हैं एक उत्तर प्रदेश से खा लिए इस तरह से साथ सीटे खा लिए तो 238 सदस्य हैं इस समय राज्य समा में अब इसमें बहुमत के लिए 120 सदस्यों की जरूरत होगी बीजेपी के अपने अभी अभी कली जो चुनाओ की घोष्णा हुई है पच्षिम बंगाल गोवा और गुजरात से उसके बाद एक सीट बढ़ गई है बीजेपी की बीजेपी की कुल सीटें इस समय 93 हो गई 93 कॉंग्रेस की एक सीट घट गई है उसकी सीटों की संख्या 30 रह गई है लेकिन बात तो यूपी और एंडिये की हो रही है कि विपक्षी खेमे में कितने हैं और एंडिये के खेमे या बीजेपी के खेमे में कितने हैं तो एंडिये के जो सदस्य है उनकी कुल संख्या राजेसभा में 105 है यानि 15 कम है बहुमत से लेकिन भाजपा को जो 5 पाउच नॉमिनेटिट बिंबर हैं और दो इंडिपेंडिनेट मिंबर हैं. इनका समर्थन हासिल है तो अगर पांच दो साथ को अगर मिला दे तो 112 होते हैं. अब 8 कम हैं. इसके यालावा toen BSP का एक सांसद है,ителя का एक सांसद हैं और 一ंचांस है. जेडि़ीव का एक सांसद है. अब पांच की कमी रह गई अब सरकार चाहे तो मददान से पहले दो जो नॉमिनिटेट काटेगरी में जो सीटे खाली हैं उनको भर सकती है अगर उनको भर लेती है सरकार तो 170 हो जाएंगे सिर्फ तीन की कमी रह जाएगी अब तीन के लिए तो दो मददगार 2019 से लगातार जो दिखाई दे रहे हैं राजसभा में भाजपा के केंदर सरकार के वो है बीजू जनतादल और दूसरा YRCP कॉंग्निस तो ये दो पार्टियां हैं इन दोनों पार्टियों के राजसभा में नौ नौ सदस्य हैं अठारा होते हैं तो तीन की कमी है अठारा है लेकिन जरूरी नहीं है कि ये समर्थन करें बीजू जनतादल ने कहा है कि वो जब विधैक पेश होगा मददान के लिए आएगा तब अपना फैसला सुनाएंगे कि वो इस पर उनका क्या रूख होगा YRCP ने अभी तक कुछ नहीं बोला है YRCP को साथ रखने के लिए ही BJP अभी TDP से कोई समझाता नहीं कर रही है एक कारण तो ये भी है लेकिन ये दोनों पार्टियां समय समय पर भारतिय जनता पार्टि को जरूरत पढ़ने पर साथ वोर्ट देकर और जरूरत नहों तो मतलब अगर बिना उनके वोर्ट के पूरा हो जाए तो वाक आउट करके या एपस्टेन करके मदद करती रही है मान लीजिए कि अगर ये दोनों पार्टियां एपस्टेन कर जाएं तो बहुमत के लिए सिर्फ 111 सदस्टेन की जरूरत होगी तो इसलिए राज्यसभा में सरकार बिलकुल निश्चिंत है कि इस विधैक को पास कराने में कोई दिक्कत नहीं होगी लेकिन विपक्ष एक संदेश भेजना चाहता है इसके जरिये और वो अपनी एकता का संदेश भेजना चाहता है सरकार संदेश भेजना चाहती है कि राज्यसभा में बहुमत न होने के बावजूद हमारी पार्टी का हम बहुमत से विधैक पास कराने की स्थिती में है यानि हम अपनी बात से लोगों को दूसरी पार्टियों को कन्विंस करने उनको मनाने में काम्याब होते हैं इसलिए अभी तक पिछले 9 साल में राजसभा से कोई विधयक सरकार का गिरा नहीं है ये कोई सामान ने बात नहीं है आज 93 सीट्स है बीजेपी की और जब सत्ता में आये थे 2014 में तब इससे बहुत कम थी एंडिये की और ज़्यादा कम थी तो ऐसे में ये सरकार का राजनीतिक कोशल है और फ्लोर मैनेजमेंट का अच्छा उदारण है कि संख्या बल साथ नहोने के बावजूद वो संख्या बल जुटा लेती है जब भी उसको जरूरत पड़ती है वो चाहे अनुच्छे 370 का मामला रहा हो या फिर 3 तलाग का मामला रहा हो या दूसरे जितने भी मामले इस तरह के हैं और खास तोर से अगर आप याद करें जिएस्टी के मामले को जिएस्टी पर लगभग सर्मानुमती जुटा ली थी सरकार ने एक ऐसा कानून जिसमें राज्यों ने अपने वित्ती अधिकार छोड़ दिये और इतनी फ्रैग्मेंटेड पॉलिटी में इस तरह का विधेयक पास कराना ये सरकार के राजनितिक प्रमान है अलाकि उसमें बहुत बड़ी भूमिका स्वर्गी अरुन जितली की थी उनके जो अलग-अलग राजनितिक दलों से संबंध है उसके अलावा जिस तरह से उन्होंने इस मुद्धे पर अलग-अलग राजनितिक दलों के नेताओं को कन्विंस किया उनको समझाई बात कि कैसे ये देश के हित्मे है ये पार्टी का मामला नहीं है देश का मामला है इसलिए राज्यसभा से ये अध्यादेश विधैक के रूप में जब आएगा तो इसके पास होने में कोई शक्त नहीं है सवाल यह कि इसमें संचोधन क्या होंगे हो सकता है विपक्ष के ये फैसला आता है कि ये सरकार ने जो विधैक पास किया है ये सम्मिधान सम्मत नहीं है फिर क्या होगा एक नए तरह का कन्फरंटेशन शुरू होगा एक नई कॉंस्टिूशनल क्राइसिस जैसे इस्तिती होगी कि संसत से पास किये हुए कानून को सुप्रीम कोट ने उस एन पर रोक लगा दी लेकिन यह हाइपॉथेटिकल है, यह हम पहले से अंदाजा नहीं लगा सकते कि सुप्रीम कोट क्या फैसला देगा लेकिन संभावना तो यही है कि या उसको सही ठह राएगा या गलत ठह राएगा दो में से होना तो एक ही है, तो दोनों संभावनां पर बिचार करते हैं अगर सुप्रीम कोट इसको सही ठहराता है तो फिर अर्विंद केजरीवाल के लिए सारे रास्ते बंद हो जाएंगे दिली की जो इस्थिती है और अर्विंद केजरीवाल ने जो इस्थिती बना दी है जिस तरह की राजनीती कर रहे हैं जिस तरह के घोटाले सामने आ रहे हैं अभी 400 लोगों की नियुक्ति का मामला आया है कि अपने पार्टी का एडर को किस तरह से उन्होंने सारे नियमों को ताक पर रखकर नियुक्ति दी S.C.O.S.T. के रिजर्वेशन का भी ख्याल नहीं किया तो बिजली कमपनियों को सबसेडी देने के मामले में जो घोटाला हुआ उसकी जाज़ शुरू हो गई है तो घोटाले पर घोटाले सामने आ रहे हैं जिस तरह से याद कीजिए 2009 से 2014 का दौर था यूपिय सरकार का एक के बाद एक घोटाले सामने आ रहे थे उसी तरह से अर्विंद केजरिवाल की इस्तिती है 2020 का चुनाव जीतने के बाद उनके लगातार घुटाले सामने हा रहें एक के बादे दो मंतरी जेल की हवा खा चुके एक अभी जेल में ही है एक अभी बेल पर है और कितने लोग जेल जाएंगे और अरविन केजरिवाल कब तक बचेंगे इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता बच जाएंगे इसका भी भरुसा अरविन केजरिवाल को भी नहीं है तो कुल मिला कर इस्थिती ये है कि मैं तो मतलब काफी दिन से कह रहा हूँ मेरी तो एक ही राय है कि दिल्ली से विधान सभा को खत्म का देना चाहिए वरना ये हमेशा जो है एक सिर्दद बना रहेगा केंदर सरकार के लिए जिस पार्टी की भी हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आज बीजेपी है कल कोई और हो सकता है परसों कोई और हो सकता है इसलिए वो सवाल किसी पार्टी का नहीं है सवाल देश का है सवाल जो है देश की छबी का है इस तरह की अर्विंद केजरिवाल और इस तरह की पार्टियां और इस तरह की मुख्यमंत्री आ सकते हैं भविश्य में हैं तो इसलिए दिल्ली को जरूर ही नहीं है विधान सभा की ये केवल पोलिटिकल लोगों को रोजगार देने के लिए इसकी विवस्ता की गई जो फैसला 1956 का था इसको खतम करने का वो बिलकुल सही फैसला था लेकिन ये सब होगा नहीं होगा वो तो बात की बात है फिलहाल इस्तिति ये है कि संसत से पास होन के बाद ये विधायक पास होने के बाद ये कानून बन जाएगा और सम्विधान पीठ को रेफर किया जाएगा कब पीठ बनेगी कब उसका फैसला आएगा ये इसमें अभी लंबा समय है हो सकता है कि लोगसमा चुनाव तक कोई फैसला ही ना आए क्योंकि अनुच्छे 370 क का ही मामला देखिए उस पर सुनवाई अब शुरू हुई है 5 अगस 2019 को पास हुआ था सम्विधान पीठ को रेफर कर दिया गया एक पीठ के जज रिटायर हो गया दूसरी पीठ बना दी गई अब सुप्रिम कोट ने कहा कि 2 अगस से रोजाना सुनवाई होगी तो इसलिए जो है अदालत का फैसला कब आएगा पता नहीं लेकिन ये अध्यादेश कानून बनने जा रहा है ये साफ तोर पर फिलहाल दिखाई दे रहा है तो इस अंक में इतना ही अगले अंक में पिर मिलेंगे किसे ने मुद्दे के साथ तब तक के लिए अन्मती दीजिए आप से हम पिले अजय है ने झाहिए